दोस्तों, आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं Conditional formatting को। Conditional formatting क्या होती है? जब आप किसी Excel शीट पर काम कर रहे होते हैं और इसमें बहुत सारा डेटा है जिसमें नंबर्स भी हैं और आपके पास कुछ वर्ड भी हैं और टेक्स्ट मतलब टेक्स्ट भी है, आपके पास कुछ नंबर्स भी हैं, तो उनमें आप कैसे Conditional formatting का यूज़ करके अपने काम को ईजी बना सकते हैं। तो Conditional formatting होती कहाँ से है? तो ये आप देख रहे हैं यहाँ पर होम टैब में, यहाँ पर ये आपको Conditional formatting का ऑप्शन एक मिल जाएगा। यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ ढेर सारे ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, जिनमें से अभी आज हम बेसिक्स की बात करेंगे और कुछ एक्स्ट्रा फंक्शन हैं जो हम किसी अन्य वीडियो में बात करेंगे, क्योंकि इसमें ढेर सारी फीचर्स हैं और उनकी बात करते करते देखते हैं कितना समय होता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं इस तरह से आता है highlight cell root, greater than, less than, between, equal और ये सारी चीज़ें हैं। फिर टॉप और बॉटम के आ जाते हैं, इसमें डेटा बार आ जाता है, फिर कलर स्केल आ जाता है, इस तरह से आइकन आ जाता है। इस तरह से ये सारी चीज़ें हैं जिनको हम समझने की कोशिश करेंगे। इसमें आपको ज़रूरत क्यों पड़ती है? मान लीजिए ये आपके पास लिस्ट है, इसमें से आपको ये जानना हो कि सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, तो इसमें हमें मैनुअली ढूंढना पड़ेगा और जिसमें टाइम लग जाएगा। 70 है, 75, फिर 80, और ऐसे ही यहाँ पर आप देखेंगे तो इसमें तो चलिए नीचे है, लेकिन इसमें बीच में है तो कैसे, फिर इसमें है, इस तरह से मान लीजिए और बड़ी लिस्ट हो तो उसमें आपको मैनुअली फाइंड करना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन ये काम हम Conditional formatting की मदद से बहुत आसान और चुटकियों में सरलता से कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको इन सबको सिलेक्ट करना होगा। जिस भी सेल में आपका डेटा है उसको सिलेक्ट कर लीजिए। अगर कंप्लीट कॉलम सिलेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। हम फिलहाल इतनी सेल को सिलेक्ट करेंगे जिनमें डेटा है। उसको सिलेक्ट करने के बाद Conditional formatting में जाएंगे, हाईलाइट सेल रूल, यहाँ पर ग्रेटर देन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखेंगे 53.5 का इसमें पहले से ही सेट है, तो यहाँ आप देख रहे होंगे वो रेड कलर से आपका हाईलाइट होके आ गया है जो भी 53.5 से ऊपर है। ऐसे यहाँ पर आप कोई नंबर टाइप करेंगे तो उससे ऊपर का दिखा देगा। जैसे 20 टाइप कर दिया तो 20 के ऊपर के जितने नंबर हैं वो यहाँ पर शो कर जाएगा। इसी तरह से आप 50 करेंगे तो 50 के ऊपर है, 70 करेंगे तो 70 के ऊपर है, 90 करेंगे तो 90 के ऊपर है, 95 करेंगे तो 95 के ऊपर आपको यहाँ पर शो कर जाएगा, और 98 करेंगे तो इसमें आप जो भी नंबर चेंज कर देंगे उस हिसाब से आपका ये डेटा शो कर जाएगा। और इसमें एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है, मतलब यहाँ पर जो आपका स्केल है वो दे रखा है कि आप किस तरह से चेंज करना चाहते हैं उसको, कलर फॉर्मेट कैसा होना चाहिए, light red with dark red text या फिर yellow fill with dark yellow text. देखिए येलो हो गया, इसके बाद नीचे ग्रीन है तो ग्रीन हो गया, यहाँ पर लाइट रेड फिल आ जाएगा, यहाँ पर रेड टेक्स्ट आ जाएगा सिर्फ अगर आप देना चाहेंगे तो, नीचे बॉर्डर आ जाएगा, यहाँ बॉर्डर देना चाहते हैं, या फिर यहाँ पर आप कोई अपना कलर चूज़ करना चाहते हैं तो कस्टम फॉर्मेट में जाके कर सकते हैं। कस्टम फॉर्मेट में जाके आप फॉन्ट का कलर चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आपने फॉन्ट का कलर मान लीजिए वाइट कर दिया और यहाँ पर फिल कलर में चले जाएं, फिल कलर मान लीजिए आपने ये ग्रे डार्क कर, ये डार्क ब्राउन कर दिया या येलो डार्क डार्क कर दिया। बॉर्डर आपने कोई देना है तो इस तरह का बॉर्डर आपने सिलेक्ट कर दिया। फॉन्ट हो गया हमारा, नंबर हो गया, ये सारी चीज़ें हो के ओके करेंगे तो ये देखिए इस तरह से ये सिलेक्ट करके दिखा देगा आपको। तो ओके करते ही ये सारी चीज़ें आपको दिखने लग जाएंगी। जैसा भी आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे उस तरह से डेटा आ जाएगा। अब ये हो गया हमारा ग्रेटर देन की बात। अब हम बात कर लेते हैं लेस देन की बात। अब यहाँ पर जाएंगे, लेस देन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर 53 से जो लेस होगा वो दिखाई दे जाएगा। हम 88 करेंगे, उससे लेस जो होगा वो दिख जाएगा। और यहाँ पर अगर आप 25 करेंगे तो उससे जो भी लेस होगा वो डेटा दिख जाएगा। सेम वैसे ही फॉर्मेट यहाँ पर रहने वाला है, जो भी आप देना चाहें वो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए हमने ओके कर दिया और ये फॉर्मेटिंग हमारी हो गई। अब आप इसको हटाना चाहते हैं तो हटाने के लिए क्या करना होगा, Conditional formatting में ही जाना होगा। हाईलाइट में जाइए, सॉरी कंडी यहाँ पर Conditional formatting में आप जाएंगे, नीचे देखेंगे क्लियर रूल आ जाएगा। क्लियर रूल एंटायर सीट दे रखा है, clear rule from selected cells दे रखा है। अगर सिर्फ ये सिलेक्टेड सेल में आपका रूल है उसको हटाना चाहते हैं तो सिलेक्टेड सेल कर दीजिएगा। अगर पूरी शीट में आपके कहीं अलग अलग डेटा है और सारे डेटा के आप इसको Conditional formatting को हटाना चाहते हैं तो ये एंटायर शीट कर दीजिएगा। हमने सेल कर दिया है और ये हमारा जो रूल है वो हट गया है। अब इसके आगे की बात करते हैं तो इसमें हमने सिलेक्टेड है, आगे जाएंगे तो बिटवीन, ये बिटवीन का टूल आ जाएगा। बिटवीन का मतलब होता है जब दो नंबर्स के बीच का कोई नंबर हम देना चाहें, दो नंबर यहाँ पे हमें लेने पड़ेंगे। तो मान लीजिए हम ले लेते हैं यहाँ सिक्सटी और यहाँ सेवेंटी, तो सिक्सटी और सेवेंटी के बीच का जो भी नंबर होगा वो यहाँ पर ही हाईलाइट कर देगा। सारे रूल्स और सारा कलर फिर सेम रहेगा। ठीक है, ये भी हो गया। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर इक्वल टू की। इक्वल टू की बात करेंगे तो इसमें आप जो भी एग्जैक्ट नंबर बताएंगे वो ये आपका हाईलाइट कर देगा। जैसे आठ हमने डाला तो ये हाईलाइट हो गया, 88 डाला तो कोई नहीं है इसमें, हमने 89 कर दिया तो वो भी नहीं है। यहाँ पर हम 85 करेंगे तो 85 के जितने नंबर होंगे वो सिलेक्ट कर देगा। 20 यहाँ पर मान लीजिए 50 सिलेक्ट कर दिया, यहाँ पर 20 डालते हैं तो 20 के जितने नंबर होंगे ये सबको सिलेक्ट कर देगा। तो ये इक्वल टू इस तरह से काम करता है। आपके मन में एक बात आ रही होगी कि आखिर इनका यूज़ होता कहाँ पर है, तो ये भी मैं आपको बताऊंगा वीडियो के लास्ट में हम बात करेंगे इस पर भी। अभी फ़िलहाल हम अगला रूल देख लेते हैं, इसको पहले क्लियर कर देते हैं। क्लियर करने करने के बाद यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर इक्वल देख लिया, टेक्स्ट दैट कंटेन्स। अब ये टेक्स्ट की बात कर रहा है तो टेक्स्ट यहाँ पर हमें देना पड़ेगा। यहाँ पर हमारे नंबर्स हैं और नंबर्स हमने दे दिए तो जो कंटेंस सेम वही चीज़ आ गई। और अगर यहाँ पर आपने कोई नम टेक्स्ट फीड कर दिया, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर डेटा फीड कर लेते हैं, हमने यहाँ पर कुछ नाम फीड कर लिए हैं और इस तरह से इसमें हम चाहें तो थोड़ा सा गैप दे देते हैं यहाँ पर और इसको यहाँ पर शिफ्ट कर देते हैं।
यहाँ पर शिफ्ट कर दिया हमने इसको, थोड़ा गैप हो जाएगा ताकि चीज़ें आपको आसानी से समझ में आ जाए। ये हमारा यहाँ पर टेक्स्ट है, Conditional formatting में जाएंगे, यहाँ पर टेक्स्ट that contains. अब यहाँ पर हमने राम ले रखा है, बाय डिफ़ॉल्ट ले लिया, तो इसमें राम जितनी भी जगह पर होगा उसको ये अलग से हाईलाइट कर देगा, या फिर श्याम है तो श्याम को ये अलग से हाईलाइट कर देगा। जो भी यहाँ पर आप टेक्स्ट डालेंगे वो टेक्स्ट आपकी शीट में जहाँ पर भी होगा उसको हाईलाइट ये कर देगा। इसके बाद आगे दे, अगला टैब देखते हैं कौन सा है, अ डेट अकरिंग। तो यहाँ पर हम डेट डालेंगे कोई, तो पहले तो हमें डेट का एक शीट ले लेनी है। मान लीजिए हमारी आज है नाइन टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर, तो ये लॉन्ग डेट हमने यहाँ पर कर रखा है, इसको हमने सिलेक्ट करके खींच दिया तो देखते हैं क्या आता है। हाँ, ये हमारा आ गया। अब यहाँ पर हमने मान लीजिए Conditional formatting हमें लगानी है, सिलेक्ट कर दिया हमने डेट का कॉलम और यहाँ पर गए और यहाँ पर हमारा ए डेट अकरिंग आ गया ऑप्शन। अब हम यस्टरडे करेंगे तो यस्टरडे पर कोई होगा तो सर्च कर देगा, नहीं होगा तो नहीं कर पाएगा। मान लीजिए हम एक और डेट यहाँ पर ले लेते हैं, यहाँ पर हम आठ मई कर देते हैं, ये आठ मई हमने कर दिया, इसको हमने यहाँ पर ड्रैग करके खींच दिया। अब हमारे पास हो गया डेटा, हमने इसको सिलेक्ट किया, सिलेक्ट एंड Conditional formatting में गए, यहाँ पर जाने के बाद आ डेट अकरिंग, तो यहाँ पर यस्टरडे दिखा रहा है, यस्टरडे की डेट शो कर दी इसने, टुडे की तो टुडे शो शो कर देगा इसमें, और या फिर टुमारो, टुमारो की एक कर देगा शो। तो इसमें जो भी आपका इस तरह से डेटा होगा जहाँ पर डेट आपके दे रखी होगी और डेट में आपको last seven days, last week, this week, this month, last month, इस तरह जो भी डेटा आपको सिलेक्ट करना होगा वो यहाँ पर आप फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यह आपका डेट के बारे में हो गया। अब अगला हम देखते हैं किस बारे में है। अगला डुप्लीकेट वैल्यू। डुप्लीकेट वैल्यू क्या होती है? डुप्लीकेट मान लीजिए कोई एक लेटर, एक कंटेंट या एक कोई भी शब्द आपका डबल रिपीट होता है तो उसको ये फाइंड आउट कर देगा। तो हमने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया पूरी लिस्ट को और यहाँ पर हम गए डुप्लीकेट वैल्यू पर क्लिक कर दिया। तो देखिए जितनी भी डुप्लीकेट वैल्यू आएंगी वो सारी यहाँ पर, जैसे राम है, श्याम है, फिर राम, ये डुप्लीकेट हो गया, यहाँ पर नंबर्स हैं डुप्लीकेट, जो भी जितना डुप्लीकेट होगा वो उसको शो कर देगा। मान लीजिए यहाँ पर हमारे कोई डेट भी अगर आती है, मान लीजिए हमने यहाँ पर एट कर दिया और ये हमारी डेट डुप्लीकेट हो गई, तो हमने इसको सिलेक्ट किया और यहाँ से जब हमने इसमें जाके यहाँ पर डुप्लीकेट वैल्यू को क्लिक किया तो देखेंगे आप यहाँ पर डेट भी इसने ले ली। तो इस तरह से आप ये सब काम कर सकते हैं। इसमें अब हम थोड़ा सा दूसरे टैब पर आते हैं जिसमें टॉप और बॉटम की बात करते हैं। तो टॉप टेन आइटम्स की बात करेंगे तो हम इन नंबर्स में ले लेते हैं और यहाँ पर टॉप टेन आइटम्स हमें देखने हैं तो कौन-कौन से हैं, तो ये टॉप टेन आइटम्स इसमें होंगे। यहाँ से आप इसको कम कर सकते हैं, जैसे जैसे कम करते जाएंगे टॉप फाइव देखने हैं, टॉप टॉप फोर देखने हैं, टॉप थ्री, टॉप टू, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर जैसे आप सिलेक्ट करते जाएंगे वो यहाँ पर आपको दिखाता रहेगा। इसी तरह से हम इसमें आएंगे तो यहाँ पे बॉटम टेन आइटम्स देखने हैं, तो बॉटम में भी टेन फिगर सिलेक्ट है, यहाँ पर आप कम करते जाएंगे तो जो बॉटम के टेन नंबर या बॉटम के फाइव नंबर्स हैं वो यहाँ पर आपको शो करना शुरू कर देंगे। तो इस तरह से आप टॉप और बॉटम देख सकते हैं। यहाँ पर परसेंटेज की बात करते हैं तो परसेंटेज वाइज यहाँ पर दिखा देगा यहाँ पर।
जैसे टेन है तो हम यहाँ पर और कम कर देते हैं, जैसे फाइव। इसमें एवरेज परसेंटेज दिखाएगा कि इनमें से जो परसेंटेज वाइज अगर आप देखेंगे तो इन सेल्स का डेटा जो है वो परसेंटेज वाइज यहाँ पर ये टॉप सिक्स में आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से अगर आपने इसमें Conditional formatting में यहाँ पर इसी तरीके तरीके से बॉटम टेन देख सकते हैं, एबव एवरेज देख सकते हैं, यहाँ पर एवरेज दिखा देगा जो एवरेज से ऊपर है, इनका जो भी एवरेज होगा उससे ऊपर के जितने भी यहाँ पर फिगर्स होंगे वो दिखा देगा। तो जो भी एवरेज बनेगा, मान लीजिए इसका 50 बनेगा तो 50 के ऊपर के जितने नंबर्स हैं वो दिखा देगा, यहाँ पर 50 के ऊपर के, तो इसी तरह जो एवरेज बनता है ना उस एवरेज में ये उस एवरेज के ऊपर के सारे नंबर्स यहाँ पर दिखाएगा। इसी तरह से Conditional formatting में टॉप में आ जाएंगे बिलो एवरेज, तो इसमें बिलो एवरेज जो आपका एवरेज पॉइंट होगा उससे बिलो के या उससे नीचे के नंबर्स इसमें फाइंड आउट कर देगा। तो आशा करता हूँ ये सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी आपको। अब हम बात करते हैं डेटा बार की। तो डेटा बार के लिए आपने क्या करना है, मान लीजिए इसको हमने थोड़ा सा बड़ा कर दिया और इसको हम समझने की कोशिश करते हैं और डेटा बार में जाते हैं। यहाँ पर डेटा बार में ये देखिए इस तरह से चार्ट का फ्लो दिखाई दे रहा है आपका। जिस तरह से नंबर यहाँ पर होंगे उस तरह से आपका चार्ट दिखाई देगा। सबसे बड़ा नंबर पे बड़ा ग्राफ दिखाई देगा, फिर घटता हुआ चला जाएगा और टेन हमारे पास आ गया सबसे छोटा, तो यहाँ पर टेन का ये सबसे छोटा ग्राफ दिखाई देगा। एक बार इसको क्लियर कर देते हैं, उसके बाद अगला समझने की कोशिश करते हैं। उसके बाद ये हम आ गए टॉप, ये सॉरी इसमें आ गए, तो डेटा बार हमारा हो गया। सॉलिड फिल दिखाना है तो सॉलिड फिल इस तरह से दिखा देगा। उसके बाद हम आते हैं कलर में। कलर अगर आप फिल करना चाहते हैं, अलग अलग कलर देना चाहते हैं कलर रेंज के हिसाब से, तो इस तरह से आप कोई भी कलर फिल करके अपनी जो डेटा शीट है उस पर आप दे सकते हैं। ऐसे ही आपने अगर कोई आइकन देना चाहते हैं तो आइकन आप दे सकते हैं। अपने जो भी नंबर्स के हिसाब से आपके आइकन यहाँ पर सिलेक्ट हो जाएंगे, वो आइकन यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे। तो इस तरह से आप अपनी कंडीशनल फॉर्मेट का यूज़ करके अपने काम को बहुत ईजी बना सकते हैं, बहुत ईजी बना सकते हैं, बहुत अट्रैक्टिव बना सकते हैं और इसमें आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी। जैसे आ, बहुत चीज़ें ऐसी होती हैं, जब मान लीजिए हम इस Conditional formatting में अभी कुछ और चीज़ें हैं जिनको आपको बताऊंगा, जैसे न्यू रूल्स है, कैसे आप क्रिएट करेंगे, वो सारी चीज़ें जब आप देखेंगे तो वो थोड़ा और अट्रैक्टिव है। उसके लिए एक छोटा सा वीडियो मैं आपको क्रिएट कर दूंगा, न्यू रूल कैसे बनाते हैं, कहाँ कहाँ पर वो काम करता है, तो उन सबसे भी, उस रूल से भी आप बहुत सारी चीज़ें समझ जाएंगे। तो आशा करता हूँ आज के वीडियो में बहुत सारी जानकारी आपको मिल गई होगी। ये सारी जो आप काम करेंगे डेटा शीट पर, Excel शीट पर, तो ये सारी जो Conditional formatting है आपके बहुत काम आएगी। और फिर भी आपका कोई क्वेश्चन होगा, कोई सवाल होगा तो नीचे कमेंट करके बताइएगा, उसका जवाब दिया जाएगा। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।